Hello viewer, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त mk। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो में जो है हम एक अनबॉक्सिंग करेंगे torch की दोस्तों। और इस torch की जो लाइट होती है कितनी दूर जाती है उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। और इस torch की कीमत कितनी है उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। इसके फीचर्स क्या है इस torch के उसके बारे में बात करेंगे। और ये torch हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। तो क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, अपने दोस्तों तक शेयर कर दे ताकि वो भी इस वीडियो से देखकर फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए दोस्तों इस बॉक्स को जो है हम ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने बॉक्स को ओपन किया तो इसके अंदर एक और बॉक्स है दोस्तों, और बॉक्स के अंदर ही torch है। तो चलिए दोस्तों हम बॉक्स को निकाल लेते हैं और जो मैंने बॉक्स को खोला था उसको हटा देते हैं डब्बा को सिंपली, और इस बॉक्स को जो है हम ओपन करके देख लेंगे दोस्तों। इसमें क्या है, बाहर से तो खूबसूरत लग रहा है ये लाइट, लेकिन अंदर रियलिटी क्या है इसको ओपन करने के बाद ही पता चलेगा दोस्तों। और दोस्तों इसका देखिए ब्रांड जो है जे वाई सुपर ब्रांड इसका लिखा हुआ है दोस्तों। जो तो चलिए दोस्तों हम इसके क्या करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। उससे पहले हम आपको कुछ डिटेल्स इसके बारे में बता देते हैं। और जैसा कि आपके सामने जो दिख रहा है ये कंपनी जो है जे वाई सुपर और हाई पावर flashlight के साथ आता है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं। और साथ में इसका डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है दोस्तों इस डब्बे पे, तो आप इसे देख सकते हैं। और इधर देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ और यहाँ पर बताया गया है, जैसे मॉडल यहाँ पर J Y nine zero five zero model दिया गया है दोस्तों। और यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि माइक्रो हैलोजन है और यहाँ पर बहुत सारा चीज़ दिया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस बॉक्स को जो है हम ओपन कर लेते हैं। तो जे वाई सुपर यानी high power super flash light है दोस्तों। इस torch की जो प्राइस है सिर्फ फोर फोर नाइन यानी चार सौ उनचास रुपये में आपको ये मिल जाएंगे। और फिलहाल का रेट है, आगे बढ़ भी सकता है घट भी सकता है, तो आप देख लेंगे। तो चलिए दोस्तों हम इसे जैसे ही ओपन किए, ओ my God, जैसा कि आप देख रहे हैं इस torch के साथ एक torch और torch के साथ चार्जर भी दिया गया है दोस्तों। तो सिंपली कितनी खूबसूरत लग रही है दोस्तों, ये बाहर से तो खूबसूरत लग रही है, अंदर से और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है दोस्तों। देखिए इसमें दो चीज़ दिया गया है, एक चार्जर है और एक torch दिया गया है। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। और कुछ है कि नहीं, मैं इस डब्बे को हटा के देख लेता हूँ। तो दोस्तों और कुछ इसमें दिया नहीं गया है, सिंपली एक चार्जर है एक torch है। तो चलिए दोस्तों हम torch को इधर रख लेते हैं और चार्जर को। और देखिए दोस्तों ये चार्जर जो है सिंपली अच्छी क्वालिटी की है और इसकी वायर जो है वो भी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर देखिए एलईडी बॉल दिया गया है दोस्तों, जब इसे आप चार्ज में लगाएंगे तो ये बिलिंग करेंगे, यानी बॉल जो है जलने लगेंगे। और इसका पिन जो है दोस्तों पहले का नोकिया फ़ोन आता था उस टाइप का पिन दिया गया है दोस्तों, तो काफ़ी ये अच्छा है। तो चलिए दोस्तों जैसा कि आप पिन आप देख रहे हैं, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ये चार्जर। और उसके बाद चलिए torch के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों हम वायर को भी आपको हम ओपन करके दिखा दिए, यानी खोल के दिखा देते हैं इसके वायर कितने लंबे हैं। तो सिंपली इसे जो है हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद देखिए दोस्तों ये काफ़ी लंबा वायर है दोस्तों, तो आपको चार्ज लगाने में काफ़ी मदद मिलेगी, यानी कहीं पर आप चार्ज लगा के रख सकते हैं, गिरने वरने का झमेला नहीं है क्योंकि वायर इसका काफ़ी बड़ा दिया गया है दोस्तों। तो चलिए डब्बा को हम हटा देते हैं, उसके बाद torch को यहाँ पर हम रख लेते हैं। उसके बाद देखिए ये torch जो है दोस्तों सिंपली देखिए पीछे जो लैंप दिया गया है, यानी जो लैंप जो है दोस्तों ये जलता है और ये काफ़ी अच्छा रोशनी करता है दोस्तों। हम इसको बताएंगे आपको आगे। तो यहाँ पर देखिए एक बटन दिया गया है जिससे आप जो ऑपरेट कर सकते हैं इस torch को और लैंप को जला सकते हैं, torch को जला सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसमें एक एलईडी बॉल भी दिया गया है जो आप दिख रहे हैं सामने से जो दिख रहा है सिर्फ इसमें एक ही बॉल है, इसमें ज़्यादा बॉल नहीं दिया गया है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, तो दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं ये काफ़ी ही हल्का है और ये शायद प्लास्टिक का है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर एक चार्जर पॉइंट दिया गया है, यानी यहाँ पर आप जो है उस चार्जर को फंसा कर इसे चार्ज कर सकते हैं। तो मैं आगे बताऊंगा कैसे चार्ज करना है और उसके बारे में बताऊंगा। और दोस्तों अगर आप पहली बार मंगा रहे हैं torch को तो कम से कम चार घंटा इसको चार्ज करना है दोस्तों। इसका एमएच जो बैटरी होता है दोस्तों लगभग अठारह सौ एम एच है। तो दोस्तों इस torch की लंबाई जो है सत्ताईस सेंटीमीटर है दोस्तों। तो सिंपली ये सत्ताईस सेंटीमीटर लंबा है तो काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है दोस्तों। और पीछे जो ये लैंप है दोस्तों ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और यहाँ पर देखिए बटन दिया गया है दोस्तों, मैंने और, और सिंपली तीन बार क्लिक किया तो पीछे वाला लैंप जो है वो जल गया है। उसकी रोशनी जो है काफ़ी अच्छी है। मैं अंधेरे रूम में ले जाकर मैं इसे ट्राई करूँगा आपके सामने। मैंने सिर्फ इसको फीचर्स बताया है आपको। और सामने जो है दो मोड लाइट दिया गया है, एक लो लो लाइट दिया गया है, एक हाई लाइट दिया गया है। यानी एक बार क्लिक करेंगे तो लो जलेगा, एक बार क्लिक करेंगे तो आपको हाई जलेगा, और तीन बार क्लिक करेंगे दोस्तों तो पीछे वाला लैंप जलेगा। तो दोस्तों चलिए दोस्तों इसे अंधेरे रूम में जो है इसे टेस्ट कर लिया जाए कि इसका लाइट कैसा है और कितनी रेंज है इस लाइट की। तो सिंपली मेरा एक रूम जो है उसे काफ़ी अंधेरा ही रहता है, तो उस रूम में हम इस torch को ले चलते हैं, वहाँ इसे जलाकर चेक कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद क्या करेंगे, जब रात होगी दोस्तों तो रात में भी हम आपको torch को जलाकर लाइट के जिसका रेंज जो जितना दूर है वो जाता है वो इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो देखिए दोस्तों जैसा कि हम रूम में आ चुके हैं, यहाँ पर पूरा अंधेरा ही अंधेरा रूम है दोस्तों, यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों मैंने जैसे ही torch ऑन किया यानी जलाया दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए काफ़ी रोशनी नज़र आ रही है ये, और काफ़ी इसका सर्कल जो है बड़ा है दोस्तों। यहाँ पर आसानी से आप कुछ भी देख सकते हैं दोस्तों, यानी कोई चीज़ आपको खोजना है रूम में तो अन, अन, आप आसानी से खोज सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों ये तो सामने वाली जो torch है उसके बारे में बात हो गई, और पीछे जो लैंप दिया गया है दोस्तों उसके बारे में हम आपको बात कर लेते हैं। तो सिंपली जो है आप तीन बार जब क्लिक करेंगे दोस्तों पीछे वाला लाइट जो जल जाएगा। देखिए दोस्तों ये पीछे वाला लाइट जल चुका है लैंप जो, और इस लैंप में जो है आप दोस्तों अच्छे से पढ़ाई भी कर सकते हैं या फिर डिनर वगैरह भी कर सकते हैं या फिर कोई चीज़ सर्च भी कर सकते हैं, जिसकी रोशनी जो है दोस्तों काफ़ी अच्छी है दोस्तों। तो दोस्तों क्या करते हैं, चलिए इसको रेंज जो है कितनी दूर जाती है torch की रेंज जो है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों चलिए हम रात का इंतज़ार कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे ही रात होगी तो हम इस torch का जो है लाइट कितनी रेंज तक जाती है उसके बारे में हम आपको दिखाएंगे और बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों उससे पहले क्या करते हैं दोस्तों, इसको हम चार्जिंग पॉइंट में लगाकर आपको बताते हैं दोस्तों ये चार्ज कैसे होता है और कितने देर चार्ज करना है दोस्तों। कंपनी दोस्तों इसको बोलती है कि आठ घंटा तक चार्ज में लगाना है, उससे ज़्यादा नहीं लगाना है ताकि बैटरी ख़राब ना हो। तो दोस्तों मैं कहूँगा कि पाँच छः घंटा आप चार्ज लगाएँ और चार्ज लगाने के बाद इसे निकाल लें चार्ज में से, और ये काफ़ी दिन तक चलेगा इस तरीक़ा से। तो चलिए दोस्तों हम बोर्ड की तरफ चलते हैं और सिंपली इसमें इस तरीक़ा से जैसे ही आप फंसाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखिए अगर आपका लाइट चार्ज होगा, यानी चा, जो आपका torch जो है अगर चार्ज होगा तो यहाँ पर जो है लाइट जलने लगा है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर लाइट जो है जल रहा है। तो चलिए दोस्तों इसे हम चार्ज में लगाकर चेक कर लेते हैं ये चार्जर सही है कि नहीं और ये वर्क करती है कि नहीं करती है। तो सिंपली हम बोर्ड की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर बोर्ड पर मैंने ये चार्जर जो है प्लग कर दिया, यानी ये मैंने फंसा दिया हूँ। और फंसाने के बाद देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने स्विच ऑन करूँगा दोस्तों यहाँ पर लाइट जो है चार्जर का ऑन हो जाएगा। उसके बाद जैसे देखिए ऑन हो गया है, उसके बाद जैसे ही मैंने चार्जर में ये लाइट को मतलब torch को फंसाया तो यहाँ पर देखिए रेड कलर का लाइट जलने लगा, यानी कि ये चार्ज होने लगा है, ये अच्छी से वर्क करने लगा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक बार और मैंने चेक कर लेता हूँ इसे निकाल के। और जैसे मैंने निकाला तो देखिए यहाँ पर दोस्तों लाइट जो है भूत भूत गया है, यानी कि रेड कलर ख़त्म हो चुका है। तो देखिए दोस्तों फिर मैंने चार्ज लगाया तो यहाँ पर देखिए रेड कलर जलने लगा है। तो आप इस तरीके से चार्ज कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों रात होने में तो अभी समय है, तो जैसे ही रात होती है तो मैं आपको इस torch की रेंज कितनी दूर तक जाती है मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं कि रात हो चुकी है दोस्तों और चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, कुछ कुछ घर में जो आपको लाइट दिख रहा होगा जलते हुए। तो दोस्तों मैंने जो है छत पे आ चुका हूं और ये काफ़ी रात हो चुकी है। तो यहाँ पर हम इस torch को जो है टेस्ट करेंगे कि इसकी रोशनी कितनी दूर जाती है, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर या तीन किलोमीटर। तो वो आपके सामने लाइव मैं चेक करके आपको बताऊँगा और इसकी रोशनी कितनी अच्छी है वो भी बताऊँगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं अपने torch को जो है अब इसे जला कर आपको हम दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैंने देखिए torch जो है जला दिया हूँ और यहाँ देखिए दोस्तों मैंने एक बार क्लिक किया तो ये देखिए दोस्तों ये लो पर है। लो पर दोस्तों देख रहे हैं कितना दूर दिख रहा है। जब मैं इसे हाई करूँगा तो और ज़्यादा दूर दूर दिखेगा दोस्तों। और देखिए ये पूरा क्लीन दिख रहा है दोस्तों। यहाँ पर देखिए मैंने एक जो है पेड़ पर मैंने torch जला कर रखा हूँ और देखिए पूरा क्लियर पेड़ दिख रहा है दोस्तों और ये काफ़ी दूर है। और देखिए एक घर को मैं अब दिखाता हूँ जो मेरे घर से कुछ ज़्यादा दूर है, काफ़ी दूर है दोस्तों। और देखिए ये पूरा क्लीन जो आपको घर दिख रहा होगा दोस्तों। और देखिए सामने कितनी दूर जाती है लाइट दोस्तों। और ये उससे भी ज़्यादा घर एक पेड़ है दोस्तों, उस पेड़ पर भी आप देख सकते हैं। तो इसका रेंज जो है दोस्तों काफ़ी अच्छा है। और देखिए यहाँ पर मैंने जैसे ही इसे जलाया तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि इसकी रोशनी जो है काफ़ी दूर जा रहा है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको जला कर दिखाया हो दोस्तों। और ये काफ़ी अच्छी torch है दोस्तों। अगर आप इस torch को लेना चाहते हैं दोस्तों तो इस torch का लिंक जो है मैं जिस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा दोस्तों, वहाँ से आप क्लिक करके इस torch को आप ले सकते हैं दोस्तों। और देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ बिल्ली जी नज़र आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए बिल्ली जी जो है अपने मस्त घूम रहे हैं रात में। और देखिए ये क्लीन दिख रहा है दोस्तों, यानी इस torch से आप चोर वगैरह को भी देख सकते हैं, जानवर वगैरह को देख सकते हैं और भूत को तो नहीं देख सकते हैं दोस्तों, लेकिन आपको जो है नॉर्मल चीज़ जो है इस torch से दिख जाएंगे दोस्तों। इसकी रोशनी जो है काफ़ी दूर जा रही है दोस्तों। ये एक साढ़े चार सौ के अंदर ये torch जो है काफ़ी मुझे अच्छी लगी दोस्तों। और मैं तो कहूँगा आप इस torch को परचेज कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मुझे अच्छी लगी। लेकिन लेकिन मेरे हिसाब से ये torch काफ़ी अच्छी है। और पीछे वाला मैंने जो लैंप जलाया दोस्तों, इसकी भी रोशनी देख लीजिए, अंधेरे में काफ़ी अच्छी है, यानी अच्छे खासे रोशनी दिया गया है इस torch में। और जो है आप अच्छे खासे काम कर सकते हैं इस torch से, मतलब कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है दोस्तों। अगर दोस्तों इस तरह का वीडियो आप देखते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं हमेशा डालते रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद, thank you, शुक्रिया।